Festival आगी चुके हैं, नवरात्री चल रही है, करवा चौत आने वाली है और उसके बाद दिवाली and then भाईदूज तो तिवहार ही तिवहार हैं इस मन्त में और ऐसे में ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम अपने घर के लिए कोई न कोई DIY ना ही बनाएं तो आज आपके साथ बहुत सारी चीज़ें शेयर करूँगी, नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम बैक अगेन, मैसल नीतू और इस चैनल पर पोस्ट करती हूँ वीडियोस रिलेटेड तो माई होम मेकिंग, टिप्स, ट्रिक्स, DIY और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हम सभी के लिए बेनिफीचल है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजियो फोर मोर अपडेट्स, एंड देन, नोटिफिकेशन बैल को भी प्रेस कर दीजिएगा, और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, तो बिदाउट एनी दिले, लेट्स बिगिन दा वीडिय शुरुआत करेंगे हम अपने पहले DIY से, तो इसके लिए मैंने लिये हैं, कार्डबोर्ड के दो राउंड शेप के ऐसे पीसे पतला था, इस वज़े से मैंने दो पीस चूज किये हैं, और इनको आप अपने हिसाब से कट कर सकते हूँ, कैसी भी शेप आप ले सकते हो, तो नीचे की साइड में मैंने एक स्ट्रेट लाइन में थोड़ा सा इसको कट कर दिया है, जिससे ये बेस में अच्छे से चिपक सके, तो सबसे पहले तो मैं इन दोनों को ही चिपकाऊंगी, बीच मैं करूंगी ग्लू एपलाई, कोई भी ग्लू आप यूज कर सकते हो, तो इ इसे ही यूज कर रहे हूँ, अच्छे से चिपकने के बाद इन सारी ही चीजों को हम सुखा लेंगे, तो सारी ही चीजें सूख चुकी हैं, और अब लिया है मैंने ऐसा एक लकडी का टुकडा, अगर आपके पास ये नहीं है, तो आप कार्डबोर्ड से कट करके भी ऐसा प लुखनें देना है, तो अब सारी ही चीजें बहुत अच्छे से सूख गई हैं, और अब मैं कर रही हूँ, इसके उपर जैसु का एक कोट एपलाई, पूरे ही पीस के उपर मैं एपलाई करूंगी, कोई भी जगर छोड़नी नहीं है, आगे और पीछे दोनों ही साइड में जिससे बाद में इसका लुख काफी नीट और क्लीन आएगा, जैसो सूख चुका है और उसके बाद मैंने इसके उपर पैंसिल से कुछ डिजाइन क्रियेट करी है, सिंपल सी लाइनिंग ही बस बनाई है, और उसके उपर हमें बनाना है लिपन इंस्पायर्ड आर्ट वर्क तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ग्लू एपलाई किया और उसके उपर मैं क्ले से बनाई हुई ये डोरियां लगा दूँगी, तो बिल्कुल ऐसी ही आपको बनाते जाना है, ग्लू लगाईए उसके उपर से क्ले की पतली-पतली सी डोरियां बनाकर चिपका दीजी, कोई भी क्ले आप यूज कर सकते हैं, चाहे तो आप मोल्डिट क्ले ले लीजिए या फिर एर ड्राई क्ले, और अब अगेन मैं थोड़ा सा ग्लू लगाऊंगी और उसके उपर क्ले की बनाई हुई ये छोटी-छोटी सी गोलियां चिपकाती जाऊंगी, अगेन मैं ग्लू आप ग्लू लगा रहे हूं। और उसके उपर लगाऊंगी मिरर, तो बस ऐसी ही स्टैफ हमें फॉल운 करने हैं, ग्लू लगाते जाए और उसके उपर मिरर लगाते जाइए, जहांपर भी आपको डिशाइन चाहिए, पैटर्न चाहिए, बस आपको ग्लू लगाना है और मिर मिरर लगाने के बाद यह सारी ही चीजें अच्छे से सूख चुकी है और अब हमें कर रही हूं यहां पर वाइट एक्रिलिक कलर जो शेड आपको ज्यादा पसंद है आप उसे यूज कर सकते हैं तो मिरर के ऊपर नीचे आसपास कोई भी जगह हमें छोड़नी नहीं है पूरे में ही हमें कलर एपलाई कर देना है कलर भी अच्छे से सूख चुका है अगर आपको एक कोट से सैटिश्वेक्शन नहीं है तो आप दो कोट भी कलर के एपलाई कर सकते हो तो सारी ही चीज़ें सूखने के बाद मिरर्स के ऊपर एक्रिले कलर बहुत आराम से छूट जाता है कोई भी सूखा कपड़ा लीजिए और अपनी उंगली की हेल्प से सारा ही कलर निकालते जाईए तो इससे ना आपका आर्ट वर्क बिल्कुल लिपन आर्ट की तरह ही एकदम उरिजिनल जैसा लगेगा अगर आपको यह वाली प्रोसेस टफ लगती है तो आप पहले कलर लीजियो और बाद में मिरर्स को स्टिक करिएगा इससे भी आपका आर्ट वर्क बहुत अमेजिंग लगेगा तो सारी ही चीजें कंप्लीट हो चुकी है और अब यह तयार है आपके घर में कहीं पे भी रखने के लिए चाहे जैसे इसे रखिए एस इस भी रख देंगे तब भी बहुत अमेजिंग लगेगा चाहे तो दिवाली के टाइम पे कोई कैंडल रख कर आप अपने घर में इस अब द्वाने ऐसे मेरे वाल आट के ज़रों के थे तो यहां की डिजायन को मैं डिस्टर्ब नहीं करूँगी और इनके व्ल्टी साइड में मैंने जैसो एपलाई करके इन्हें इस तरीके से इस पेंट या आफ लाइन भी मिल जाएंगे तो अब मैं करूंगी इसके उपर पेंट जो भी पेंट मैं कर रहे हूं वो सारे ही कलर एक्रिलिक है एंड कलर चॉइस टोटली आपके उपर है जो कलर आपको पसंद है आप उन्हें इसके उपर यूज कर सकते हैं अब हम इसे रख देंगे सूखने के लिए और पेपर पे मैंने कमल के फूल की ड्रॉइंग बना कर उसे ऐसे कट कर लिया और हमारा एक अच्छा साए स्टेंसिल तयार हो गया है तो सूखने के बाद हम इसके उपर इसे रख के पेंसिल से इस चीज को ड्रॉआ कर लेंगे और उसके बाद करेंगे इसमें हम कलर मैंने इन फूलों में रेड कलर एपलाई किया है आप चाहो तो पिंक या फिर गोल्डन कलर भी लगा सकते हो तो इस तरीके से हमारे ये फूल भी तयार हो जाएंगे और अब अगेन मैंने ग्लू एपलाई किया है और इनके उपर मैं लगा दूँगी मिरर्स तो देखा पिछले वाली क्लिपिंग में मैंने दिखाए था कि मिरर लगाने के बाद कलर किया है बट इस वाले डियावाई में मैंने पहले कलर कर लिया और उसके बाद में मिरर इन सरी ही चीजों में तो जैसा भी डिजाइन आपको पसंद है जो भी डीटेलिन्ग आपको पसंद है आप अपनी चوैस के हिसाब से उपर बना सकते हो तो ये सारी डीटेलिंग्स बनने के बाद हमारा ये वाला आर्टवर्ग तयार हो जाएगा जो इस festive season में बहुत amazing लगने वाला है तो देखा आपने कि कैसे मैंने अपने पुराने वाल आर्ट्स को ही repaint करके एक नया लुग दे दिया कोई नहीं बता पाएगा कि मैंने ये पुराने ही use करें है है हम अपने तीसरे DIY की तरफ मैंने लिया है अपना ये पुराना wooden spatula जो लगड़ी के कर्चोल या पलता होते हैं वो लिया है क्यों ना इसी को again paint करके हम कुछ नया बनाए तो simply इसकी उपर पहले तो देखिए yellow acrylic color apply किया है yellow की मैंने ना दो coating कर दी है तो अच्छे से इसका color आगया उसके बाद जो teal blue color होता है उससे इस side में और इस side में shading दे दिया तो acrylic color की help से ही मैं यहाँ पर कुछ pattern draw करूंगी इसके लिए मैंने white acrylic color choose किया है तो आप अपनी choice की हिसाब से कोई भी color ले सकते हो और मैं बना रही हूँ यहाँ पर एक coffee mug और उसका cute सा एक handle 3D outliner की help से कुछ detailing add कर दूँगी जिससे इसमें एक और beauty add हो जाएगी तो बिल्कुल इसी तरीके से मैंने यहाँ पर एक छोटा सा cup और बना दिया है और इसके बाद आप यहाँ पर कोई भी quotation लिख सकते हैं tea, coffee लिख सकते हैं जो भी चीजें आपको पसंद है और चाहे तो ऐसा ही छोड़ सकते हैं तो मैंने यहाँ पर tea और coffee लिख दिया है तो यह जब सूख गया उसके बाद मेरे पास यह पहले का clay का बनाया हुआ एक fridge magnet था तो magnet निकल गया इसलिए मैंने इसे repaint करके यहाँ पर glue की help से stick कर दूँगी और बहुत cute सा हमारा एक kitchen का decorative piece तयार हो जाएगा तो चलिए लगाते हैं इसे अपनी kitchen में और देखते हैं इसका final look तो यह थे सारे ही DIYs जिनने मैंने बहुत कम time में और limited चीज़ों के साथ में तयार किया है उमीद करती हूँ आपको बहुत अच्छे लगे होंगे और definitely इन सारे ही ideas को आप try करिएगा तो एक amazing वीडियो के साथ बहुत जल्दी आओंगी till then bye bye